नमस्कार प्रदान में जी जी नमस्ते जी मेरा नाम अंकेता खत्री है और मैं एक ग्रहणी होने के साथ साथ विभिन रचनात्मक कारियों में भी सक्रिये हूँ इस समय आपकी प्रेणा से शोशल मीडिया पर कुछ क्रियेटिव करो ना के हाश्टाग के साथ एक अभियान का क्या मैंने जिसमें काशि के विभिण रचनाकारों कलाकारों को आभान कर रही हूँ जा आपकी पेढ़ना से «भाणे प्रदान मंत्री जी»141 मैंने कहीं सुना था कि जो रच्टा है वो ही बच्टा है तो काशी के समझ से रचनाकारों को नावान कर रही है। और आपको हम सब काशी की ओर से समर्पित कर सके। किन्तु एक ग्रहनी के रूप में मेरी अक सवाल है और एक चिंता है जिसे आप से साझा करना चाहती हूँ। लॉकडाउन की इस अवधी में सारे बच्चे घर पर हैं। और बच्चों को समालना एक बड़ा दूरहू कारे एक चुनोती पूर्ण कारे हो रहा है हम सब के लिए। ऐसे में कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो जिनके एक्जाम प्रभावित हुए हैं। मेरा खुद का बेटा बारवी का बोट्स दे रहा था और एक प्रेपर उसका थगित हो गया है। तो घरवालों को थड़ी सी चिंता बनी हुई है। प्रदान मंत्री जी ऐसे में क्या किया जाए अंकिजा जी पहली बात तो आप रचनात्मक काम, क्रेटिव एक्टिविटी इसको बर्भ दे रही हैं। और इसका जीवन में एक अलग उर्जा उसके गांड रहती हैं। लेकिन आपने कहा कि इस सब रचनाकारों का आप इकटी कर रही हैं, मेरी भी नंती हैं। किसी को इकटा मत करो। सोशल डिस्टंसिंग, सोशल डिस्टंसिंग है सबसे पहली बात है। हाँ, आप ओनलाइन सबसे अपनी कला, उसका मागिए, आप संकलन कीजिए। और कलपना अच्छी हैं, जो इस भाव के लोग हैं, उनकी रचनाएं, उनकी चीजें, जुरूर देश को काम आएगी हैं। और ये सही हैं, कि आपता बहुत बड़ी हैं। लेकिन आपता को आउसर में बदलना ही मानव जीवन की विश्यस्ता है। इन दिनों सोशल मीडिया में, आप लोकडाउन का एक और प्रभाव देखने को मिल रहा है। बहुत से लोग पीटर पर, फेस्बुक पर, इस्टागाम पर विस्तार से बता रहे हैं, कि कैसे वो अपने बच्चों के साथ जादा समय बिता रहे हैं। यह सही है कि पहले संयुक्त परिवार होता था, तो बच्चों को समालने का काम दादा दाजी कर लेते थे। आज जड़ा छोटे परिवार हो गए तो मुश्किल वाभाविक है। लेकिन आपने देखा होगा टीवी में, इलेक्ट्रानिक मीडिया में, रेडियो पर इसे लेकर कहीं नए नए शोव बन रहे हैं। हमारे देश के मीडिया में भी क्रियेटिविटी हैं। उन्होंने लोगों को एंगेज रखने के लिए लोगों को घरों में हैं। तो क्या करना चाहिए। बड़ा अच्छे प्रंग से इतने कम समयमनों किया है। और एक लोगडाउन की मैं नई-नई बाते वो दिखा रहे हैं, सिखा रहे हैं। इस सब के बीच मेरे मन को कुछ और बातों ने भी बहुत प्रभावित किया है। मैं देख रहा हूँ कि मानव जाती कैसे इस वैस्विक संकट से जीतने के लिए एक साथ आ गई है। और इसमें भी सबसे बड़ी भूमी का निभा रही हैं, हमारी बाल से ना, बालकों की से ना। मैंने ऐसे वीडियो देखें, जिसमें 4-5 साल के बच्चे माता पिता को समझा रहे हैं, कि कैसे हाथ दोना है, बाहर नहीं निकलना है, ऐसा नहीं करना है, वैसा नहीं करना है। बालक समझा रहे हैं छोटे छोटे बालक बाली काएं इस संकट पर अपनी प्रतिकाय दे रही है मैं ऐसे वीडियो सोचल मीडिया पर मैं काफी बीजी रहता हूं कभी मुझे अच्छा लगता है कोई कि सामान्य जन से जूरता हूं तो इन दिनों मैंने देखा कई परिवारों ने अपनी इस प्रकार की चीजे अपने बच्चों की सोचल मीडिया पर रखी है और घर में बच्चों की वीडियो बना बना करके वो अब तो मुबाइल फोन पर बन जाती है मेरे बेने जो देखी है मैं कोशिस करूँगा अगर डिलीट न हो गई हो तो मैं इसको इखटा करके जुरूर आज शेर करूँगा आपने अच्छा एडिया दिया है एक दो दिन में जुरूर मैं कर दूँगा अगर आज मुखा मिला तो आज कर दूँगा और आप सब अब्यान शुरू किया था तो आपने हर घर में देखा होगा बच्चों ने एक तरह से इस अभ्यान की कमाल संभाल दी थी आज के बच्चों की आज की विवापिडी की ये शक्ती मुझे तो बहुत प्रभावित करती है मैं उनकी टालेंट उनका सोचने का तरीका मझे बड़ा आनंद आता है हाँ कुछ माता पिता को ये चिंता सता रही होगी कि इतने लंबे समय तक घर में रहने पर कहीं बच्चे ही उन्हें बिठा कर पढ़ाई करवाना शुरू न करते हैं उनको यही डर लग रहा है वैसे और मुझे पक्ता विश्वास है इस भच्चे अपने बाबाब को कुछ कुछ पढ़ा के रहेंगे 21 दिट में बहुत कुछ सिखा देगी है वैसे साथियों मैं नमो एप पर आप सब के सुझाव और फिडबेक भी निरंतर पढ़ रहा हूँ स्री ओम प्रकास ठाकोर जी मुकेश दाज जी प्रभांसु जी अमित पांडे जी कविता जी देश के अलग अलग हिस्सों में अलग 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 लोगों ने अपने अपने तरीके से ये सुझाव दिये हैं कि लोकडाउन को सक्ति के साथ और लंबे समय के लिए रागू किया जाए के वल आप ही नहीं पूरे देश से आप ही की तरव हजारों प्रभुद्ध नागरिकों ने भी फेस्बूक, ट्वीटर, इंस्टागाम और यूटूब पर इस महामारी से निपटने के लिए यही सलादी हैं अपील की है जब हमारे देश वासियों में खुद से ही ये संकल्प, ये समद्दारी हो इस चुनोती से जूजने की ये द्रड इच्छा सकती हो तो मुझे पुरा पुरा भरोसा है कि देश इस महामारी को जरूर जरूर हराएगा